तो भाई पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगूँगा क्योंकि यार काफ़ी हद तक हमारे जो वीडियोस आ रहे हैं वो लेट से आ रहे हैं और मेरा कुछ कॉलेज का भी काम था, मतलब पढ़ाई वगैरह तो करता हूँ तो यार साइड में कॉलेज भी है एंड वीडियोस भी बनाने पड़ते हैं, इसीलिए यार थोड़ी लेट हो सकते हैं वीडियोस वगैरह। तो आज के इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं, क्या हम एक एप्लीकेशन से रैम को बढ़ा सकते हैं, क्या ये पॉसिबल है? तो सब कुछ आपको इस वीडियो पर देखने को मिलेगा। तो यार वीडियो पर अंत तक बने रहना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो इस तरह की नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए। तो भाई पहले हम बात करते हैं कि किस एप्लीकेशन के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। तो मुझे एक कमेंट आया था कुछ दिन पहले ही, आई थिंक सप्ताह भर पहले ही, तो तब मैंने वीडियोस नहीं बनाया था, मैंने थोड़ी बहुत रिसर्च करा था एप्लीकेशन के ऊपर। तो एप्लीकेशन का नेम है स्वैप, एस डब्ल्यू ए पी। तो बेसिकली उस पर होता ये है, आप वहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन करते हो एंड उसके बाद आपको रैम, मतलब कितना हद तक आपको रैम चाहिए वो डालना होता है, और वहाँ पर कुछ कॉइन भी आपको मिलते हैं, तभी आप रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो। एंड अगर देखोगे तो वो कॉइन आपको फ्री में नहीं मिलेंगे, एक आप उनको परचेस कर सकते हो, दूसरा ऐड देख के आपको वो कॉइन लेने हैं। तो बेसिकली वहाँ पर जब आपके पास कॉइन आ जाते हैं कुछ लिमिटेड कॉइन, तो वहाँ पर आप अपने रैम को इंक्रीज़ कर सकते हो। तो भाई मुझे ये डाउट हो रहा था, आ, पहले मैं सिंपल से बता देना चाहता हूँ अपने ऑडियंस से, कोई भी छुपाने की बात नहीं है, सच्चाई यार ऐसी चीज़ है जो कि आपको लेट पता चलेगी, फिर भी यार वो सच्चाई होती है। तो बेसिकली वहाँ पर मुझे एक चीज़ देखने को मिली, मैंने वहाँ पर टैप करा दो जी बी रैम, तो उसने क्या करा, मुझे स्टोरेज का परमिशन मुझे उसको देना पड़ा, वो मांग रहा था तो मैंने स्टोरेज का परमिशन दे दिया एप्लीकेशन को। और देने के बाद मेरा जो स्टोरेज था वो काफ़ी हद तक फुल हो चुका था एंड वो फिर से कह रहा था कि यार मुझे स्टोरेज थोड़ा फ्री चाहिए, फ्री चाहिए। तो मैंने कहा कि यार इसको स्टोरेज क्यों चाहिए, वो तो रैम को बनाएगा ना, तो स्टोरेज पर थोड़ी ना होता है। तो एक और चीज़, मतलब एक नई टेक्नोलॉजी आई थी जो कि थी वर्चुअल रैम। आपने अगर सुना होगा तो यार बहुत बढ़िया कि यार एक मोबाइल जैसे कि ओप्पो का एक न्यू एफ जेड एन कुछ इस तरीके का कुछ मॉडल था, पता नहीं। तो बेसिकली उस मॉडल पर ऐसा है कि एक तो उन्होंने आठ जी बी का रैम दिया, ऊपर से वो स्टोरेज को यूज़ करके फाइव जी बी एक्स्ट्रा आपको रैम देते हैं। तो वो कैसे करते हैं? तो ऑब्वियसली वो स्टोरेज के साथ एंड जो सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर होते हैं वो उस तरीके से ही मैनेज होते हैं या फिर कह सकते हो ऑप्टिमाइज होते हैं, जिससे कि अगर आ, अपने स्मार्टफोन को यानी कि स्मार्टफोन को कुछ ज़्यादा ही मल्टीटास्किंग दिया है तो वो अपना जो रैम है वो थोड़ी बहुत इंक्रीज़ करके भी रख सकता है। आपने वहाँ पर एट जी बी करा था एंड आपने फाइव जी बी एक्स्ट्रा लिया तो आपके पास टोटल थर्टीन जी बी हो गए। तो वो थर्टीन जी बी रैम ऐसे भी नहीं काम करेगा, वो एट जी बी रैम है बट फाइव जी बी जो एक्स्ट्रा रैम है वो स्टोरेज से लिया हुआ है एंड स्टोरेज का जो रैम है वो उतने हद तक काम नहीं करेगा। वो सिंपल सा बेसिक टास्क उतना भी फास्ट नहीं होता, रैम, रैम का जो स्पीड है वो बहुत हद तक फास्ट होता है और स्टोरेज का थोड़ी बहुत कम ही होता है। तो बेसिकली यही चीज़ है।
तो मैं सिंपल से यही कहना चाहता हूँ कि यार एक देखो, एक वर्चुअल रैम एक स्मार्टफोन के साथ ही आता है, हार्डवेयर जो उसका हार्डवेयर है, उसका स्टोरेज है, इस तरीके से कुछ कस्टमाइज़ किए जाते हैं। बट एक एप्लीकेशन से कैसे आप रैम को इंक्रीज़ कर सकते हैं, ये मुझे थोड़ी हैरानी लगती है। अगर देखो यार ऐसा होता तो हर कंपनी दो जी बी रैम देती अपने स्मार्टफोन पर, जिससे कि उनका बजट भी थोड़ा डाउन हो जाता एंड वो अंडर टेन के के तरफ मोबाइल बनाते एंड वो कहते कि यार ये एप्लीकेशन डाउनलोड करो एंड छः जी बी रैम बढ़ा लो, तो यार आपका तो हो गया ना आठ जी बी का रैम, तो आप क्यों सोलह जी बी वहाँ सॉरी सोलह सिक्सटीन थाउजेंड परचेस करने जा रहे हो एट जी बी का रैम। आप सिंपल से एप्लीकेशन से भी तो बढ़ा सकते हो। कुछ तो ऐसी बात है जो कि आपको टेन थाउजेंड के अंदर दो जी बी देते हैं या फिर टेन थाउजेंड के बाहर जाते हैं तो six G B eight G B भी होते हैं, तो वो क्यों ऐसा करते हैं? वो तो सिंपल से आपको दो जी बी रैम दे के एप्लीकेशन डाउनलोड करके आपको कह देते हैं कि यार ये एप्लीकेशन डाउनलोड करो and six G B RAM बढ़ा लो, तो आपका एट जी बी रैम हो गया, हमारा बजट भी कम हो गया, आपको सिंपल से एप्लीकेशन चाहिए था, एप्लीकेशन डाल के आपने रैम भी बढ़ा लिया, आपका रैम भी जो ज़रूरत था वो भी कंप्लीट हो गया। अगर किसी स्मार्टफोन पर छः जी बी रैम है, है तो है, बस भाई, उससे आप बढ़ा नहीं सकते। वर्चुअल रैम का जो सिस्टम है वो अलग है, बट एक एप्लीकेशन से रैम बढ़ाना लगभग लगभग तो नहीं, नामुमकिन है। वो क्या करता है, अपना जो एप्लीकेशन के मतलब जो एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते कुछ पहले के एप्लीकेशन आते थे जो कि यार आपके स्मार्टफोन के जो कैसे फाइल है या फिर कोई भी जंक्स वगैरह है वो क्लीन कर देते हैं, जिससे कि स्मार्टफोन थोड़ी बहुत लगता है कि यार हाँ स्पीड हो चुका है। वही सेम प्रोसेस ये वाले चीज़ें करते हैं, मतलब ये एप्लीकेशन करते हैं। आपके फोल्डर के अंदर, मतलब स्मार्टफोन के अंदर इंटरनल स्टोरेज पर वो एक फोल्डर क्रिएट कर देंगे, जिससे कि कैसे फाइल को सब डिलीट करके वो एकदम क्लीन कर देता है अपने स्मार्टफोन पर। एंड वहाँ पर से आपको थोड़ा लगता है कि आपका स्मार्टफोन फास्ट हो रहा है। और ऐसे भी एप्लीकेशन आते हैं जो कि एनिमेशन को फास्ट कर देते हैं एंड वो कहते हैं कि यार हमने आपका रैम बढ़ा दिया, ऐसे ऐसे। तो यार देखो, अगर कोई भी एप्लीकेशन ऐसा क्लेम करता है कि मैं आपका रैम बढ़ा दूंगा, तो वो एकदम फेक है। आपको, आप अगर समझदार हो तो यार आपको समझ में आ रहा है मैं कहना क्या चाहता हूँ। तो बेसिकली यही मुझे थोड़ी बहुत कहनी थी और इसके ऊपर मैं ज़्यादा बात भी नहीं करूँगा। मेरे कमेंट बॉक्स पर ये कमेंट आ रहे थे, तो इसको क्लियर जो ये वाला प्रॉब्लम है या फिर जो <laughs> क्या कहूँ एक गलत चीज़ें हैं वो मुझे अवेयर करना है, अपने ऑडियंस को सही चीज़ दिखानी भी ज़रूरी होती है। तो बेसिकली मैंने आपको कह दिया, अगर आपका थॉट अलग है तो आप वो इंस्टॉल करके देख सकते हो। और थर्ड पार्टी एप्लीकेशन तो कैश क्लियर ही करते हैं एंड जंक्स भी, बट आपका डेटा भी वो समझ रहे हो, ज़्यादा <laughs> बात नहीं करूँगा। तो बेसिकली यही थोड़ी बहुत चीज़ें आपको बतानी थी। तो यार वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, इस तरह की नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखना। तो मिलते हैं अपने इस तरह की इंटरेस्टिंग और एक वीडियो पर। तो चलिए मिलते हैं। अरे।
तो यार चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।